Satyavaan Ki Kahani. एक दादी और एक पोती थी जो रोज Satyavaan Ki Kahani सुनती थी। लोटे में जल भरकर फूल रखकर कहानी कहा करती थी। सत्यवान का नाम लेकर अर्घ देती थी। जब वह पोती ससुराल जाने लगी तो दादी ने खाली लोटे में जल भर के फूल रख कर दे दिए और कुछ भी नहीं दिया। वह रास्ते में चलती जाए और सोचती जाए कि ससुराल में सब पूछेंगे कि तू क्या लाई तो मैं क्या बताऊंगी। तो सत्य भगवान ने सोचा कि इसका कष्ट मिटाना चाहिए। रास्ते में वह कहानी कहकर अर्घ देती गई तो हीरे मोतियों गहनों का भंडार हो गया। वह खूब पहन ओढ़ कर ससुराल पहुंची तो ससुर ने कहा कि बहू तो बहुत बड़े घर की है, बहुत धन लेकर आई। सासू ने कहा कि पड़ोसन से मूंग चावल उधार ले आओ और बहू के लिए बनाओ। फिर बहू ने कहा मेरे लोटे में से जल लेकर रसोई बनाओ। लोटे में से जल लेकर रसोई बनाई तो भगोना भर गया, तरह तरह की मिठाइयाँ हो। सासू ने कहा बहू जीम ले। वह बोली कि ससुर जी ने नहीं खाया, आपने नहीं खाया, पति ने नहीं खाया, इसलिए मैं कैसे खा लूं और मेरा Satyavaan Ki Kahani का नियम है। तो उसने कहानी कही, सबने सुनी तो वहां धन का ढेर लग गया। सासू सत्य भगवान का प्रसाद बांटने लगी तो पड़ोसन ने कहा अभी तो मूंग चावल उधार ले गई थी और इतनी देर में इतना सारा धन कहाँ से आया। फिर उसने कहा मेरी बहू सत्य भगवान की कहानी करती है, उसी ने दिया है। हे सत्य भगवान, जैसा साहूकार की बहू को धन दिया वैसा सबको देना।